हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। और दोस्तों, जैसा कि आप लोगों को पता है 40-45 पे ऑर्डर आ गया जो 22 फरवरी को ऑर्डर रिज़र्व हुआ था। तो उसके बाद जो है, जो पास अभ्यर्थी हैं वो बहुत ज़्यादा निराशा में हैं और बहुत ज़्यादा गुस्से में हैं। तो मैं आप सबसे यही कहना चाहता हूँ कि देखिए, जज जो माननीय जज महोदय हैं और साथ ही साथ जो है सरकार को कोसने से कुछ नहीं होगा। अब भर्ती में जो विकल्प मौजूद हैं वो उस उस पर बात कर लिया जाए। और सबसे पहली बात कि दोस्तों जो है ये भर्ती सबको पता था कि डबल बेंच तो जाना ही है। अगर जो है साठ पैंसठ के फेवर में आया होता तब भी इसमें जो शिक्षा मित्रों की टीम है यानी रिजवान एंड अंसारी की जो टीम है वो डबल बेंच जाती ही। तो अब जो है ये हो रहा है कि डबल बेंच अब जो पास अभ्यर्थी उन्हें जाना पड़ेगा या सरकार जाएगी। अब कौन कौन से आज हम इस वीडियो में कौन कौन से ऐसे महत्वपूर्ण पॉइंट हैं, मैंने जो जजमेंट अपलोड हुआ है कल उसको मैंने पढ़ा। तो हालांकि मैं कोई अधिवक्ता नहीं हूँ दोस्तों, लेकिन मुझे जो पॉइंट समझ में आए वो आपको मैं बताता हूँ। तो वो उन इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स में ही विरोधाभास कहीं ना कहीं मिल रहे हैं जिसको आसानी से डबल बेंच में चैलेंज किया जा सकता है। और दोस्तों ये रिकॉर्ड रहा है कि जो सिंगल बेंच के ऑर्डर होते हैं ज़्यादातर ऑर्डर जो है डबल बेंच में बदल जाते हैं। तो निश्चित रूप से आप निराश ना होइए, बस अपने विकल्पों पर ध्यान दीजिए। अब हम बात करते हैं यहाँ पे कौन-कौन से ऐसे महत्वपूर्ण पॉइंट हैं जो इस भर्ती को डबल बेंच में इस जो ये फैसला आया है चालीस पैंतालीस इसको बदला जा सकता है। तो सबसे पहले बात करते हैं, वहाँ पे देखेंगे आप कि आर्टिकल 14 यानी आर्टिकल 14 का जो है मेंशन किया गया है वहाँ पे, और ये बताया गया है कि आर्टिकल अनु चौदह के तहत जो है समानता के अधिकार, इसमें ये बताया गया है कि एक लाख सैंतीस हज़ार शिक्षा मित्रों का समायोजन रद्द हुआ था, उसमें से कुछ शिक्षा मित्रों का जो है चयन हुआ अड़सठ हज़ार पाँच सौ में, वो जो है कट ऑफ चालीस पैंतालीस पे हुआ, जबकि दूसरे शिक्षा मित्र जो बचे रह गए उनकी भर्ती जो है साठ पैंसठ कट ऑफ पर हो रही है। तो एक ही दो एक ही कैंडिडेट थे, दोनों शिक्षा मित्र ए, का समायोजन एक साथ निरस्त हुआ, लेकिन एक शिक्षा मित्र को चालीस पैंतालीस पे जो है नियुक्ति दी जा रही है और दूसरे शिक्षा मित्र को साठ पैंसठ पर नियुक्ति दी जा रही है। तो ये जो है उनके समानता के अधिकारों का हनन है, ऐसा कह के आर्डर में जो है इस साठ पैंसठ के कट ऑफ को जो है निरस्त किया गया है। तो दोस्तों वहीं पे दूसरी बात करें तो हम लोग ये भी कह सकते हैं कि आर्टिकल चौदह तो याद है, लेकिन आर्टिकल सोलह भी यहाँ पे मेंशन किया जा सकता है। आर्टिकल सोलह जो है लोक नियोजन के अवसर में समानता होनी चाहिए, जो सारे कैंडिडेट हैं उनको जो है समान रूप से जो है देखा जाए। तो यहाँ पे देखा जाए कि गैर जो शिक्षा मित्र हैं उनको पच्चीस जो भारांक दे दिया जा रहा है शिक्षा मित्रों को, उससे जो गैर शिक्षा मित्र बीएड बीटीसी हैं उनको भारी नुकसान हो रहा है और उसकी भरपाई वो चाहे जितने अधिक नंबर ले आकर भी नहीं कर सकते हैं। तो यहाँ पे अनुच्छेद चौदह है तो अनुच्छेद सोलह भी होना चाहिए।
फिर बाद में जो कट ऑफ लगाया गया। दूसरी भर्ती दूसरा पॉइंट ये निकल के आ रहा है कि जो साठ पैंसठ कट ऑफ है, ये जो है सात फरवरी के जियो जो जारी हुआ था उसके अनुसार लगाया गया। तो जज महोदय का कहना है कि मतलब आदेश की कॉपी में ऐसा मेंशन है कि साठ पैंसठ कट ऑफ बाद में लगाया गया जो कि अवैध है और एक विधिक प्रक्रिया जो होती है उसका पालन नहीं किया गया है। तो इसमें दूसरी बात दोस्तों, और वहाँ आर्डर में साफ साफ मेंशन है कि सरकार को ये अधिकार है कि आरटीई यानी राइट टू एजुकेशन एक्ट, शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 के तहत सरकार को ये अधिकार है, ये सब आदेश में मेंशन है। अधिकार है कि वो समय समय पर शिक्षा की गुणवत्ता के लिए जो है कट ऑफ निर्धारित कर सकता है। तो जब आर्डर में पहले से मेंशन नहीं था साठ पैंसठ, तो फिर जो कट ऑफ जो है ज़ीरो हो जानी चाहिए थी, लेकिन यहाँ पे कट ऑफ ज़ीरो ना करके चालीस पैंतालीस लगाया गया है। और ये तर्क दिया गया है कि जो पिछली भर्ती हुई थी, क्योंकि इसमें कट ऑफ नहीं था, तो पिछली भर्ती में जो कट ऑफ था चालीस पैंतालीस उसी को इसमें भी लागू किया जा रहा है। लेकिन जो साढ़े अड़सठ हज़ार पाँच सौ की भर्ती थी दोस्तों, उसमें स्पष्ट तौर पर ये लिखा था उसके शासनादेश में कि ये भर्ती की जो कट ऑफ है ये केवल इसी भर्ती के लिए है। तो यानी जो चालीस पैंतालीस का जो कट ऑफ है वो जो है केवल उसी भर्ती के लिए लागू था। इस वजह से जो है दोस्तों उसको इसमें जो है मेंशन इसमें जो है लागू नहीं कर सकते हैं। और दोस्तों इसके अलावा जो है सरकार क्वालिटी एजुकेशन की बात कर सकती है। राइट टू एजुकेशन एक्ट के तहत जो इनका जो है समायोजन निरस्त हुआ था आनंद बनाम में, तो वहाँ पे सुप्रीम कोर्ट माननीय उच्चतम न्यायालय ने स्पष्ट तौर पर कहा था कि शिक्षा के अधिकार अधिनियम के तहत गुणवत्तापूर्ण शिक्षा प्रदान करने के लिए जो है योग्य और योग्य और टीचरों की भर्ती होनी चाहिए। तो उस आधार पर भी यहाँ पे जब जो है एक सौ दस वाले ऑलरेडी मौजूद हैं तो सत्तर वाले यानी सड़सठ वाले को कैसे भर्ती कराया जा सकता है। तो ये कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट हैं जिसके बदौलत जो है डबल बेंच में ये आदेश जो है बदल सकता है, ये आदेश पलट सकता है। तो साथियों अब जो है सरकार क्या कर रही है इसके बारे में बात कर लेते हैं। चालीस पैंतालीस ऑर्डर आने के बाद सरकार की बहुत ज़्यादा किरकिरी हुई है मीडिया में भी और हर जगह पे। तो सरकार नहीं चाहती कि चालीस पैंतालीस पे कराया जाए। और दूसरी बात यह है कि अगर ये चालीस पैंतालीस पे होता है तो जो शिक्षा मित्र हैं अपने भारांक के सहारे जनरल में कि लगभग सारी सीटें ख़त्म हो जाएंगी। तो इस प्रकार देखा जाए तो ये भर्ती व्यवहारिक तौर पे ये आदेश का क्रियान्वयन सरकार नहीं कराना चाहेगी। तो सरकार के पास ये है कि अभी जो निर्वा वो आचार संहिता लग रही लगी हुई है, तो आचार संहिता के दौरान सरकार अनुमति ना लेकर के इस भर्ती प्रक्रिया को अभी रोके रख सकती है, क्योंकि तीन महीने का समय दिया गया है, तीन महीने में पूरा कराना है और इसको जो है डबल बेंच में भी ले जा सकती है। तो कल जो है बीएड और बीटीसी के जो पास अभ्यर्थी थे उन्होंने जो है प्रभात सर जो हैं अपर मुख्य सचिव बेसिक शिक्षा उनसे मिलना चाहा, लेकिन वो जो है दिल्ली में थे, इस वजह से मुलाकात नहीं हो सकी। तो फिर गणेश सर जो एस के हैं उनसे मुलाकात हुई। उन्होंने कहा कि कल जो है शासन के स्तर से एक मीटिंग होगी, उसके बाद जो है इसमें निर्णय लिया जाएगा। और उन्होंने ये बताया कि जो है सरकार निश्चित रूप से डबल बेंच में जाएगी और अगर सरकार नहीं जाती है डबल बेंच में तो बीएड और बीटीसी या अन्य लोग जो भी नब्बे सत्तानवे कट ऑफ को पास कर रहे हैं, साठ पैंसठ कट ऑफ को, तो उनको ये चाहिए कि जो है उचित तरीके से किसी को कोसने से कुछ नहीं होगा, बीएड या शिक्षा मित्र या सरकार को कोसने से कुछ नहीं होगा। अब आपको इस भर्ती को अगर पूरा कराना है तो सभी लोगों के एक उचित रणनीति के साथ जो मजबूत पॉइंट है उनको जो है रखना होगा डबल बेंच में, ताकि जो है साठ पैंसठ कट ऑफ पे ये भर्ती पूरी हो सके। दोस्तों, कहीं ना कहीं जो है शिक्षा मित्रों के भारी भरकम अधिवक्ताओं की जो फौज थी वो जो है जज साहब को ये समझाने में सफल हुई कि जो साठ पैंसठ कट ऑफ है वो शिक्षा मित्रों को रोकने के लिए लगाया गया है, जबकि ऐसा नहीं था। जो साठ पैंसठ कट ऑफ जो है वो शिक्षा मित्रों को रोकने के लिए नहीं बल्कि क्वालिटी एजुकेशन के लिए लगाया गया था, क्योंकि इस बार जो है चार लाख दस हज़ार अभ्यर्थी थे और बहुत अधिक कंपटीशन हो गया था। तो जाहिर सी बात है कंपटीशन जब टफ हो जाता है तो वहाँ पे कट ऑफ हाई होती ही है। और दूसरी बात कि जो पिछला एग्ज़ाम था वो डिस्क्रिप्टिव था, तो वो जो है डिस्क्रिप्टिव था, कठिनाई का स्तर अधिक था, और ये एग्ज़ाम जो है ऑब्जेक्टिव था। यहाँ पे अगर आपको नहीं भी आता है तो आप चार में से एक तुक्का लगा के भी आसानी से जो है सड़सठ कर सकते हैं। तो इन सब वजहों से ये चालीस पैंतालीस का जो कट ऑफ इसमें लागू नहीं किया सकता, इसको आसानी से डबल बेंच में बदला जा सकता है। बस यहाँ पे ज़रूरत है एक उचित रणनीति के साथ जो है और तार्किक रूप से जो है अपनी बातों को अधिवक्ताओं के माध्यम से रखा जाए, सरकार को के ऊपर ज़्यादा से ज़्यादा दबाव बनाया जाए। और ये हो सकता है कि इसमें जो पिछली सीट हैं उसको भी अगर ऐड कर दिया जाए तो भी आसानी से भर्ती चालीस पैंतालीस पे भी हो सकती। तो कई रास्ते हैं, अब सरकार को निर्णय लेना है। आज मीटिंग है, उसके बाद जो भी होगा आपको अवगत करा दिया जाएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you so much.